शोभाज किजनेट में फिर से आपका स्वागत है अगर आप ढूंड रहे हैं कोई बेकली तो शोभाज किजनेट लेकर आ रहा है आपके लिए पाइनपल पेस्ट्री तो फिर आपको कहीं जाने की जरूद नहीं है चलिए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें क्या-क्या इं आज मैं बिना अंडे वादे पाइनेपल पेस्ट्री बनाने चाहरी हूं, उसके लिए हमने यह 100 ग्राम मैदा लिया है, यह 80 ग्राम पिसी हुई चीनी है, और यह 70 ml कर्ड, 60 ml रिफाइन लिया है, डिफाइन से केक बहुत ही स्पॉंजी और सॉफ्ट बनता है, वैसे आप बटर भी यूज़ कर सकते हैं, यह कैन मैंने पाइनपल पीसे लिये हैं, और उसका सीरप भी मुझे साथ में रखना है, आप चाहें तो फ्रेश पाइनपल भी ले सकते हैं, और यह विप्ट क्रीम है, यह मैंने दो साइज के स्पॉन रखे हैं, यह फुल साइज स्पॉन है, जिसमें मैंने बेकिंग पाउडर डाला है, और यह हाफ स्पॉन है, जिसमें मैंने बेकिंग सोडा डाला है, तो चलिए अब बनाना स्टार्ट करते हैं, इसे बनाने के लिए सबसे पढ़ने मैंने एक बड़ा सब बोल दिया है इसमें ये कर्ड डाल देंगे और कर्ड के साथ ही मैं इसमें चीनी डाल दूँगे और इन चीजों को विस्कर से थोड़ा विस्कर लेंगे आप चाहें तो इसे आप चाहें तो इसे हैल विस्कर से भी इस तरह से कर सकते हैं अब इसमें ये तेल भी डाल देंगे तेल डाल के फिर इसे थोड़ा बीट कर देंगे अब इसमें मैं एक चमज बेकिंग पाउडर डालूँगी एक चमज बेकिंग पाउडर और हाफ स्पून बेकिंग सोड़ा अब इसे भी अच्छी तरह से मिला लेंगे इसे करें एक मिनट इस तरह से फेट लेंगे इस तरह से घोल लिया है अब इसमें धीरे धीरे करके सारे मैंदे को डालेंगे इसे थोड़ा थोड़ा करके और इसे विस्क करते जाना है और इस केक को आप एक ही डिरेक्शन में चलाएए इस तरह से करके इसमें धीरे धीरे सारा मैदा डाल देंगे इसमें बाल दिये अब इसे दो मिनट तक अच्छी तरह भीट करना है इसका टेक्शर इस तरह से होना चाहिए रिबन की तरह इस तरह से इसका फॉल हो तो हमारा बैटर रेडी है बेख करने के लिए अब मैंने अवन को प्री हीट होने के लिए रख दिया है उसे 180 डिग्री पर 10 मिनट के लिए बीट करेंगे जब तक अवन फ्री हीट हो रहा है तब तक हम केक बेख करने की तियारी कर लेते हैं मैंने केक टिन दिया है इसे नीचे की ओर थोड़ा समय में इसकी घी या तियर से आप इसकी ग्रीजिंग कर लेंगे ऐसे करने से जो मैं इसमें बटर पेपर डालूंगी वो अच्छी तरह से इसमें चिपक जाएगा तो इसमें यह बटर पेपर दाएगा है इस बटर पेपर के ऊपर भी फोड़ा सा इस तरह से ग्रीजिंग कर लेंगे आप इसके ऊपर जो केक का बैटर है वो मैं डालूंगी देख के बैटर का जो टेक्शर है इस तरह से होना चाहिए एक दम फ्री फॉल हो रहा है रिबन की तरह तरह कर दिया इससे फड़ा इस तरह से टैप कर दें ताकि इसके अंदर जो बबल से इकल जाएगा फिर केक अच्छी तरह से राइज हो जो चलिए अब हमारा आवन में प्री हीट हो चुका है इसे आवन में डाल देंगे देखि कर देंगे और इसमें नीकल रहा है जिसमें केक को इस तरह से पलट के रखेंगे जाक लिए की टी तरह से निकल लिया है जानका इसके ऊपर का быстр निकल देंगे केक कली लाँक और केसा न कितना स्पॉंजी भी बना है और अब क्रिम को बीट करने के लिए मैंने बड़ा सब्हम दिया है किया है इसमें मैंने करीब एक कप बीट क्रेमा दिया है इसे इसमें डाल देंगे, और ये मैंने थोड़ा सा आइसिंग शुगर लिया है, आप धर का पीसा हुआ चीनी भी ले सकते हैं, मेरे पास था इसले मैंने आइसिंग शुगर लिया है, आइसिंग शुगर को भी इसमें दो चमज डालेंगे, शुगर बहुत जादा नहीं डाल मैंने इसे 2-5 मिनट तक बीट किया और यह किस तरह से फोमी क्रीमी बन गया है आप इसे चम्मत से लेकर अगर गिराएंगे तो भी यह नहीं गिरेगा इस तरह का टेक्शर आने तक हमें इसे बीट करना है यह हमारा क्रीम रेडी है तो अब इसे हम केक के बीट में फेल करेंगे और इस केक को मैं बीट से आफ काटूंगे इसे इसे बीट से हाफ कर देंगे इस तरह से इसे हाफ काट देंगे केक को मैंने दो भाग में डिवाइड कर लिया है अब इसके उपर जो शुगर सीरफ है पाइनेपल में इससे थोड़ा-थोड़ा केक के उपर डालेंगे ताकि केक थोड़ा मुआस्ट हो जाए इस तरह से करके तोलोगे पीसे पिर पर अशुगर सीरफ डालेंगे अब जो हमने क्रीम बीट करके रखा है इससे इसके उपर इसका एक लेयर डालेंगे इसमें पाइनेपल के पीसेज को इस तरह से रख देंगे पाइनेपल के पीसेज इसके उपर पहला दिये हैं पाइनेपल आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं और इसके उपर जो केक का दूसरा लेयर है इससे इस तरह से डाल देंगे और जो बचे हुए क्रीम है उसका भी एक लेयर डालेंगे तो देखा आपने पेस्ट्री तो बनके हो गया तयार पर मिझे है आपकी कमेंट का इंतेजार तो फटा फट बनाईए खाईए और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर मैंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे जुरू सब्सक्राइब करें और फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में नई रेस्पी के सा तब तब के लिये बाई बाई